Bollywood की फिल्मों में हमें अक्सर ही रोमांस, ड्रामा और मेलोड्रामा देखने को मिलता है, लेकिन अगर फिल्मों में कॉमेडी का तड़का ना लगाया जाए तो फिल्म अधूरी सी लगती है। और हमें अक्सर ही फिल्मों में ड्रामा और रोमांस के साथ साथ हंसाया भी खूब जाता है और उन्हीं किरदारों को बखूबी निभाते हैं हमारे कॉमेडियंस, जिनमें जॉनी लीवर और राजपाल यादव जैसे मेल कॉमेडियंस को तो आपने देखा ही होगा। लेकिन अगर नब्बे के दशक की फीमेल कॉमेडियन की बात की जाए तो सबसे पहले जहन में Guddi Maruti का नाम आता है। इसलिए तो जब ये दमदार कॉमेडियन सिल्वर स्क्रीन पर नजर आती थीं तो सभी का दिल बहलाने में कभी नाकाम नहीं होती थीं। यही वजह है कि ये बॉलीवुड की हर दूसरी फिल्म में नजर आती थीं। इनकी punch lines, perfect comic timing और सेंस ऑफ ह्यूमर के चलते ही ये इंडस्ट्री की बेस्ट कॉमेडियन साबित हुई थी। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हर फिल्म में नजर आने वाली ये मशहूर कॉमेडियन आज कहाँ हैं, क्या करती हैं और कैसी दिखती हैं? तो डियर सब्सक्राइबर्स, आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको अपने दौर की मशहूर कॉमेडियन रही Guddi Maruti से ही रूबरू करवाने वाले हैं। तो चलिए जानते हैं उन्हीं के बारे में। बॉलीवुड की मशहूर कॉमेडियन Guddi Maruti का असली नाम ताहिरा परब है, जिनका जन्म चार अप्रैल उन्नीस सौ उनसठ को मुंबई में हुआ था। इसीलिए इनकी सारी पढ़ाई भी वहीं से पूरी हुई। अगर बात करें इनके करियर की तो इन्होंने अपने करियर की शुरुआत दस साल की उम्र में बतौर बाल कलाकार के रूप में फिल्म जान हाजिर है से की थी और आगे चलकर कई फिल्मों में बतौर बाल कलाकार इन्होंने काम किया। वहीं इसी बीच इनके पिता की मृत्यु हो गई थी, तो अपने परिवार को संभालने के लिए इन्होंने अपने अभिनय करियर को जारी रखा। जहां ये एक अभिनेत्री बनना चाहती थीं, वहीं इनके ओवरवेट और लुक के कारण इन्हें कॉमेडी वाली फिल्में ही ज्यादा ऑफर होती थीं और उन दिनों बॉलीवुड इंडस्ट्री में फीमेल कॉमेडियंस की काफी मांग भी थी, तो इन्होंने भी उन फिल्मों के ऑफर को स्वीकार करा और इस तरह इनकी पहली फिल्म साल उन्नीस सौ छियासी में आई नगीना थी, जिसमें पहली बार इन्होंने बतौर वयस्क Actress कॉमेडियन काम किया था और काफी अच्छा प्रदर्शन भी दिया था, जिसके कारण इन्हें आगे भी कई फिल्मों में बतौर कॉमेडियन काम करने का मौका मिला। इस तरह से उन सभी मौकों को स्वीकार कर ये फिल्म इंडस्ट्री में एक जानी मानी कॉमेडियन बन गई, जिनमें आग और शोला, अमीरी गरीबी, शोला और शबनम, दूल्हे राजा और बीवी नंबर वन जैसी फिल्में शामिल हैं। वहीं आखिरी बार ये साल दो हज़ार पंद्रह में आई फिल्म हम सब उल्लू हैं में नजर आई थीं। फिल्मों के अलावा इन्होंने अपनी कॉमेडी का जलवा टीवी के शोज पर भी बिखेरा है। इन्होंने इधर उधर और मिसेस कौशिक की पांच बहुएं जैसे शोज में काम किया है।
लेकिन आपको बता दें कि आज इस दमदार अदाकारा को इंडस्ट्री से दूरी बनाए हुए पूरे पाँच साल बीत गए हैं। इन बीते सालों में ये काफ़ी बदल चुकी हैं। ये आज इकसठ साल की हो गई हैं, पर इतनी उम्र होने के बावजूद ये आज भी काफ़ी सुंदर नजर आती हैं। मगर जहां पहले ये काफ़ी मोटी हुआ करती थीं, तो वहीं बीते सालों में ये बहुत पतली हो गई हैं। साथ ही इन्होंने अपना फिगर भी मेंटेन कर लिया है। इसके अलावा इनका ड्रेसिंग स्टाइल भी पहले के मुकाबले काफ़ी बदल चुका है, जिससे कि ये पहले से काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव नजर आने लगी हैं, जैसा कि आप हमारी इन तस्वीरों में भी देख सकते हैं। वहीं अगर बात करें इनकी पर्सनल लाइफ की, तो इन्होंने बिजनेसमैन अशोक से लव मैरिज की थी, जिनके साथ ये मुंबई के जुहू वाले फ्लैट में एक खुशहाल जिंदगी बिता रही हैं। तो दोस्तों, आपको Guddi Maruti का ये बदला हुआ रूप देखकर कैसा लगा? आप अपनी राय हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।